देखिए, press information bureau GOVERNMENTOFINDIA का आर्टिकल है। <clears throat> Main Bhi Digital अभियान, हाल ही में एक अभियान लॉन्च किया गया है जिसका नाम है Main Bhi Digital अभियान, Main Bhi Digital 3.0 Campaign। तो ये एक कैंपेन लॉन्च किया गया है। तो पहली चीज तो ये। दूसरी चीज ये है कि ये किस एक भारत सरकार की पहले की स्कीम है अंडर PM SVANidhi Scheme। इस स्कीम के अंतर्गत ये Main Bhi Digital अभियान या Main Bhi Digital 3.0 Campaign लॉन्च किया गया है। <clears throat> और ये कैंपेन किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? Ministry of housing and urban affairs plus ministry of electronics and information technology, याद रखिएगा मंत्रालय पूछे जाते हैं, उनके द्वारा ये लॉन्च किया गया है। किस स्कीम के अंतर्गत? पीएम सम्मान स्वरा सॉरी PM SVANidhi Scheme के अंतर्गत इसको लॉन्च किया गया है। तो चलिए सबसे पहले समझ लेते हैं कि भारत सरकार की बड़ी इंपॉर्टेंट स्कीम है PM SVANidhi Scheme. क्या है? पूरा नाम है पीएम STREETVENDORS आत्मनिर्भर निधि। तो चलिए देखते हैं कि ये स्कीम है क्या। देखिए, हमको पता है कि जब कोविड नाइन्टीन आया तो बहुत सारे स्ट्रीट वेंडर्स ने जो रोड पर अपने सामान को बेचते थे उनको बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ, उनको अपना काम बंद करना पड़ा। उनके जो छोटे-छोटे दुकानें होती थी रोड के किनारे वो उनको बंद करके अपने घर जाना पड़ा, अपने गृह राज्य जाना पड़ा। साथ ही साथ भारत सरकार ने यह देखा कि जब बहुत ज़्यादा देश में इकोनॉमिक क्राइसिस आ रही है तो उन्होंने आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत कुछ आर्थिक प्रोत्साहन या इकोनॉमिक स्टिमुलस अर्थव्यवस्था को देने का प्रयास किया। इसी आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत जो इकोनॉमिक स्टिमुलस प्रदान किए जा रहे थे यानी आर्थिक प्रोत्साहन दिए जा रहे थे, उन्हीं आर्थिक प्रोत्साहन में जो दूसरा आर्थिक प्रोत्साहन दिया गया था, एक पहला दिया गया था, उसके पश्चात अर्थव्यवस्था में एक दूसरा आर्थिक प्रोत्साहन दिया गया था। तो उसी में क्या किया गया था कि कोविड नाइन्टीन के दौरान ऐसे स्ट्रीट वेंडर जिनका काम बंद हो गया था, जो फिर से काम नहीं कर पा रहे थे, उनके लिए बेसिकली फोकस किया था कि उन स्ट्रीट वेंडर्स को वर्किंग कैपिटल प्रदान किया जाए ताकि वो फिर से सुचारू रूप से पहले की तरह अपना काम कर सके। तो PM SVANidhi Scheme क्या है? ऐसे स्ट्रीट वेंडर जिन्होंने कोविड नाइन्टीन के दौरान अपने काम का नुकसान कर लिया है या उनके काम का नुकसान हो गया है या वो फिर से काम को शुरू नहीं कर पा रहे हैं, तो उनको एक प्रकार की कोलैटरल लेस क्या प्रदान किया जाए, कैपिटल प्रदान किया जाए। कोलैटरल मतलब किसी भी प्रकार की उनको कोई सिक्योरिटी जमा करने की जरूरत नहीं है, उनको सरकार ऐसे ही ऋण प्रदान करेगी ताकि वो फिर से सुचारू रूप से अपने काम को कर सके। अब बात आती है इसका उद्देश्य क्या था। इसका उद्देश्य क्या था कि जो भारत में लगभग 50 लाख स्ट्रीट वेंडर्स हैं उनको फायदा पहुंचाना जिन्होंने कोविड नाइन्टीन के दौरान किसी भी प्रकार का नुकसान झेला है। तो इसमें टारगेट किया गया था 50 लाख और काफी हद तक इसको पूरा भी किया गया है। साथ ही साथ सरकार का एक और उद्देश्य था कि भारत में डिजिटल इंडिया को प्रोत्साहन करना या डिजिटल ट्रांजैक्शन को प्रोत्साहित करना। कैसे? कैसे का मतलब ये हुआ कि अगर आप स्ट्रीट वेंडर को कुछ पैसा दे रहे हो, वर्किंग कैपिटल दे रहे हो, तो सरकार उनको डिजिटल ट्रांजैक्शन करने के लिए प्रोत्साहित करती थी। कैसे? उनका जो आपको पता है कि जब आप डिजिटल माध्यम से पेमेंट करते हो या एक्सेप्ट करते हो तो वहां पर सरकार एक कैश बैक की सुविधा देती है। तो कहा गया कि जो STREETVENDORS, जो STREETVENDORS डिजिटली ज़्यादा एक्टिव होंगे उनको सरकार बारह सौ रुपये वार्षिक कैश बैक प्रोवाइड करेगी। तो ये एक बेसिकली फोकस था कि इकोनॉमी डिजिटली ज़्यादा संचालित हो या डिजिटल रूप से ज़्यादा आगे बढ़े। तो इसके दो उद्देश्य थे, पहला पचास लाख को कवर करना, दूसरा उनसे कोशिश करना कि वो भी डिजिटली ज़्यादा एक्टिव हो जाए। अब बात आती है कि आखिर इसके माध्यम से हुआ क्या, इसकी विशेषताएं क्या हैं। तो इसके माध्यम से सरकार ने STREETVENDORS को दस हजार रुपए का लोन प्रदान किया, यानी दस हजार रुपए तक के लोन इसके माध्यम से दिए जा सकते थे PM SVANidhi Scheme के तहत। और इस लोन की जो किस्तें थी वो आराम से आप साल में चुका सकते थे। सबसे बेहतरीन चीज़ ये थी कि इसमें किसी भी प्रकार की कोई सिक्योरिटी नहीं रखनी पड़ती थी, याद रखिएगा। दूसरी बात यह थी कि इसकी किस्तें आप एक साल में आराम से मंथली इंस्टॉलमेंट के माध्यम से चुका सकते थे। एक और इंपॉर्टेंट फीचर ये था कि अगर आपने टाइम पे या टाइम से पहले अपने जो भी आपने लोन लिया है दस हज़ार रुपये तक का, उसको वापस कर दिया है, तो सरकार आपके खाते में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से सात परसेंट सब्सिडी भेज देती थी। यानी मान लो ऐसे इसको समझो कि सरकार ने किसी व्यक्ति को स्वनिधि स्कीम के तहत किसी व्यक्ति को लोन दिया गया या वर्किंग कैपिटल मिली। अब वर्किंग कैपिटल मिलने के बाद ये होता है कि आपको इंस्टॉलमेंट देनी पड़ेगी या आप समझ सकते हो कुछ दर से उसको लौटाना पड़ेगा। तो सरकार ने कहा कि आप जो भी पेमेंट करोगे या फिर आप जो भी इंटरेस्ट पेमेंट करोगे सब्सिडी पर, वहां पर जो भी इंटरेस्ट पेमेंट आप करोगे सरकार सात परसेंट दे देगी। जैसे एक एग्जांपल के तौर पे मैं बताता हूं कि अगर मान लो इंटरेस्ट दस परसेंट है, दस रुपए है, सौ रुपए किसी ने लिया है, दस परसेंट सात, दस परसेंट कितना हुआ सौ का, दस रुपए। किसी व्यक्ति ने सौ रुपए लिया PM SVANidhi Scheme के माध्यम से, तो सरकार ने कहा कि जब आप दस रुपए इंटरेस्ट पेमेंट करोगे तो सात रुपए सब्सिडी के तौर पर हम यानी सरकार आपके अकाउंट में डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर के माध्यम से भेजेगी और आपको केवल तीन रुपए ही भरने पड़ेंगे। तो ये बेसिकली स्कीम थी PM SVANidhi Scheme, जिसका उद्देश्य था कि जो भी स्ट्रीट वेंडर हैं, जो भी रोड के किनारे किसी प्रकार का अपने सामान बेचते हैं, अपनी लाइवलीहुड चलाते हैं, उनको फिर से एक प्रकार से स्टिमुलेट करना या प्रोत्साहन देना, यही इसका उद्देश्य था। अब जो करंट में न्यूज़ है, Main Bhi Digital, देखिए Main Bhi Digital, मैं बार-बार नाम भूल जा रहा हूं, Main Bhi Digital 3.0 Campaign, ये इसी स्कीम के अंतर्गत, किस स्कीम के अंतर्गत? अंडर PM SVANidhi Scheme के अंतर्गत ही इसको या इस कैंपेन को लॉन्च किया गया है। अब ये कैंपेन क्या है? ये कैंपेन है बेसिकली जो STREETVENDORS हैं उनको बहुत प्रकार से अगर आप देखोगे तो डिजिटल ऑनबोर्डिंग या डिजिटल ट्रांजैक्शन की या डिजिटल ट्रेनिंग दी जाएगी। सामान्य शब्दों में समझो कि जो STREETVENDORS हैं उनको अधिक से अधिक डिजिटल ट्रेनिंग प्रदान करना ही इस अभियान का Main Bhi Digital 3.0 Campaign का मतलब उद्देश्य है या अर्थ है। अब दूसरी बात यह आती है कि इस उद्देश्य की पूर्ति कैसे की जाएगी, तो कहा जा रहा है इसमें उन लोगों पर फोकस किया जाएगा, उन STREETVENDORS पर फोकस किया जाएगा जिन्होंने पहले ही PM SVANidhi Scheme के माध्यम से लोन ले रखा है, तो उनको बेसिकली डिजिटली एजुकेट करने का प्रयास इस स्कीम के माध्यम से किया जाएगा। यानी जो आत्मनिर्भर भारत अभियान इकोनॉमिक स्टिमुलस 2 के माध्यम से सरकार ने जो स्कीम शुरू की थी, कौन सी स्कीम? PM SVANidhi Scheme किसके लिए थी? STREETVENDORS के लिए। तो कहा गया जो लोग लोन ले चुके हैं पहले ही, उन्हें ही क्या किया जाएगा, उन्हें ही बेसिकली डिजिटली क्या किया जाएगा, एजुकेट करने का प्रयास किया जाएगा। दूसरी एक इंपॉर्टेंट प्रोविजन और डाला गया था कि जो लेंडिंग इंस्टीट्यूशंस हैं, यानी जो STREETVENDORS हैं, जहां पर वो इस स्कीम का फायदा उठाने के लिए जिसके पास भी जाएंगे, जो लोग भी इस स्कीम के माध्यम से जो सरकार ने पैसा निर्धारित किया है दस हजार रुपए, वो उनको प्रदान करेंगे। तो जब स्ट्रीट वेंडर जाएगा लेने के लिए तो ये उम्मीद की जाती है कि जो लेंडिंग इंस्टीट्यूशन है वो किसी भी प्रकार का कोई कोऑपरेटिव बैंक हो सकता है या कोई और बैंक हो सकता है, वो क्या करेगा, वो जो स्ट्रीट वेंडर आएगा उनको क्यूआर कोड देगा, एक यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस यूपीआई देगा, साथ ही साथ डिजिटल ट्रेनिंग भी प्रदान करेगा। तो इसी माध्यम से इसको धीरे-धीरे आगे बढ़ाया जाएगा और इसी पूरे जो कैंपेन है, यानी जो स्ट्रीट वेंडर है, जो ऋण लेने वाली संस्था के पास जाएंगे PM SVANidhi Scheme के अंतर्गत, वो संस्था ही या लेंडिंग इंस्टीट्यूशन ही उनको क्या प्रोवाइड करेगी, क्यूआर कोड प्रोवाइड करेगी, यूपीआई प्रोवाइड करेगी, साथ ही साथ उनको बेसिकली डिजिटल ट्रेनिंग भी प्रोवाइड करेगी। तो यही है Main Bhi Digital 3.0 Campaign। Important news है क्योंकि पीआईबी की न्यूज़ है, डायरेक्ट GOVERNMENTOFINDIA चाहती है कि हम इसको पढ़ें या इसको जानें, तो क्वेश्चन बन सकता है इससे।